Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. Ayodhya में श्री राम मंदिर में श्री रामलला की प्राण प्रतिष्ठा की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। रामलला अपने स्थान पर विराजमान हो चुके हैं और इस दिन को सभी ने बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया। हमने भी ये दिन बहुत अच्छे से सेलिब्रेट किया। राम जी की पूजा की, भोग लगाया, रंगोली बनाई, दिवाली की तरह सजावट की। तो सुबह में तो हमने मिठाई से, फलों से भोग लगाया और रात में खीर पूड़ी का भोग लगा। तो इस तरह हमने राम जी की पूजा की। और एक और काम किया जो कि रोज़ ही करते हैं, लेकिन आज का दिन यादगार है तो सोचा आपसे भी शेयर कर देते हैं, क्योंकि हमारे काफ़ी व्यूअर्स ऐसे हैं जो गिलहरी की वीडियो देखना बहुत पसंद करते हैं। तो इसमें दो तरह के खाने हैं, जिसमें एक तरफ रोटी है और एक तरफ मूंगफली है। अब रोटी जो है वो तो आप जानते ही हैं कि जो मूर हैंस हैं, यानी जो जलमुर्गी हैं, वाटर हैंस हैं, उन वो खाती हैं, और जो ये मूंगफली हैं वो हमारी गिलहरी खाती हैं। तो वैसे तो ये काम रोज़ ही करना चाहिए, लेकिन जब आप कोई सेलिब्रेशन करते हैं तो इन जैसे जीवों को बिल्कुल ना भूलें। हमारे तो ये दोस्त बन गए हैं। जैसे ही हम नीचे जाते हैं पहले इनको टैक्स देना होता है हमें। उसमें क्या करना होता है, गिलहरी के लिए अलग दाना देना होता है और जलमुर्गी के लिए अलग। अगर दोनों को एक ही दाना दे दिया तो फिर ये लड़ती हैं। और अब तो इतनी सारी गिलहरी हो गई हैं और इतनी पहचान हो गई है इनको कि जैसे ही हम बाहर गार्डन में जाते हैं इनको लगता है कि हम इनके लिए ही कुछ देने के लिए आए हैं। तो जब भी गार्डन में आएंगे कभी भी खाली हाथ नहीं आते हैं। तो जीव भी आपके भाव को पहचानते हैं। तो अपने डेली रूटीन में ये चीज़ ऐड ज़रूर कीजिए कि कोई ना कोई आप जीव को भोजन ज़रूर कराएं, और नहीं करा सकते हैं तो ऊपर अपनी छत पर ऐसे ही टेरेस पे रख दिया कीजिए पानी और दाना। जो भी पक्षी या जो भी ज़रूरतमंद जीव आएगा वो उसको खा जाएगा। तो ये देखिए इस तरह से हमने थोड़ी सी डेकोरेशन की, जैसे हम दीपावली पर करते हैं वैसे थोड़ी सी लाइट्स लगा दी थी, दीपक जलाए, रंगोली बनाई। वैसे तो अगर आप Instagram पर जुड़े हुए हैं तो वहाँ पर हम रील्स शेयर करते ही रहते हैं, प्लांट्स के बारे में तो करते ही हैं, लेकिन छोटा मोटा जो हम डेकोरेशन वगैरह कर लेते हैं कभी कभी उसकी भी शेयर कर देते हैं। और आप सभी काफ़ी अप्रिशिएट भी करते हैं। जो हमारे डेली व्यूअर्स हैं उसमें से कुछ लोग पसंद भी करते हैं। हालांकि कुछ सब्सक्राइबर्स ऐसे हैं जिनको केवल प्लांट्स की ही वीडियोज़ देखनी अच्छी लगती हैं, लेकिन ये छोटी मोटी वीडियोज़ हमारे लिए सेव हो जाती हैं आगे तक के लिए, तो हम इसलिए भी शेयर कर देते हैं। और आज तो बिल्कुल नहीं लग रहा था कि कोई फेस्टिवल नहीं है, बिल्कुल ऐसा लग रहा था जैसे दीपावली है, क्योंकि वही वही काम सब किए जैसे दीपावली सेलिब्रेट करते हैं, वही डेकोरेशन, वही रंगोली वगैरह। और दीपावली तो वैसे भी मेरा फेवरेट फेस्टिवल है, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है ये सब डेकोरेशन करना, लाइटिंग करना बहुत प्यारा लगता है। और एक सबसे अच्छी बात जो है वो है ये रंगोली। तो ये रंगोली देखकर बताइएगा आपको ये रंगोली कैसी लगी। बहुत ज़्यादा तो नहीं आता है, लेकिन थोड़ा बहुत जितना भी आता है। तो रंगोली के लिए एक टिप शेयर करूंगी कि जब भी आप कोई रंगोली बनाते हैं और बेस डार्क नहीं है तो उसके लिए आप आटे का यूज़ कर सकते हैं या वाइट कलर का यूज़ भी कर सकते हैं। रंगोली कलर्स में वाइट कलर भी आता है अब तो।
एक और छोटी सी टिप, जब भी आप गार्डन के लिए पॉट्स वगैरह पेंट करते हैं या कोई बॉटल को पेंट करते हैं, उसमें भी आप वाइट बेस बनाएंगे तो जो कलर है वो खिल कर आता है। तो इस तरह हमने सेलिब्रेशन किया। जय सिया राम, जय हनुमान। Thank you.